हेलो विद्यार्थियों, तो आज मैं आप सभी को यहाँ पर Physics के चैप्टर नंबर एक से लेके चौदह तक के कुछ अन्य Important Numerical जो है सॉल्व करवाऊंगा। तो यहाँ पर जितने क्वेश्चन लिए गए हैं वो सभी बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो इन्हें जो है आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि उस वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए जो 0.01 मिलीग्राम द्रव्यमान की एक तेल की बूंद जिस पर तीन इलेक्ट्रॉनिक आवेश हैं को संतुलित कर सके। तो यहाँ पर आपको वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी कि इसका मान ज्ञात करना है। इसके अलावा मिलीग्राम ये आपको द्रव्यमान दिया गया है, यानी कि m बराबर 0.001 मिलीग्राम। अब इस मिलीग्राम को आपको किलोग्राम में बदलना है, तो ध्यान दीजिए zero point zero one zero zero one है यहाँ पर, और यहाँ पर ध्यान दीजिए मिली दिया गया है, तो मिली को बदलने के लिए पहले आप गुणा करेंगे दस की घात माइनस तीन से, और इसके अलावा दिया गया है ग्राम, ग्राम को किलोग्राम में बदलने के लिए भी आपको गुणा करना पड़ेगा यहाँ पर दस की घात माइनस तीन से, तो ये बदल जाएगा फिर किलोग्राम में, यानी कि इसे आप ऐसा लिख सकते हैं m बराबर zero point zero zero one और इंटू टेन की पावर यहाँ पर कितना हो जाएगा माइनस का सिक्स के जी, इतना हो जाएगा। इसके अलावा अगर यहाँ पर बूंद पर हम लोग आवेश की बात करें तो बताया गया तीन इलेक्ट्रॉनिक आवेश है, यानी कि थ्री ई, या फिर इसे आप ऐसा लिख सकते हैं तीन गुणे एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम, इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए जब आप इसका गुणा करेंगे तो सोलह तिया अड़तालीस यानी कि चार दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर बात हुई थी संतुलित कर सके, यानी कि आप यहाँ पर लिख सकते हैं इसमें संतुलन की अवस्था में, और संतुलन की अवस्था में जो वैद्युत बल होता है यानी कि क्यू ई, इसका मान जो होता है वो भार के बराबर होगा, यानी कि एम जी इसके जो है यहाँ पर बराबर हो जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको ज्ञात करना है ई का मान, ये हो जाएगा एम जी बट्टे में आ जाएगा क्यू, इस प्रकार से इतना आएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें बात हुई है जी यानी गुरुत्वीय त्वरण की, ये ज़्यादातर क्वेश्चन में आपको दिया जाएगा, जी का मान जो है आपको क्वेश्चन में दिया जा सकता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें नहीं दिया गया है, तो m का मान आपको रखना है, m का मान आपको दिया गया zero point zero zero one इतना हो जाएगा। इसके अलावा गुणे दस की घात माइनस छः इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए जी, जी का मान आपको यहाँ पर रखना है, तो जी का मान जो होता है वो नौ दशमलव आठ रख सकते हैं, या फिर कहीं कहीं पर इसका मान आप दस भी यूज कर सकते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। जी का मान आप कितना यूज कर सकते हैं, दस यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा बट्टे यहाँ पर दिया गया क्यू यानी कि आवेश, ये है यहाँ पर चार दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस इतना दिया गया है। तो ई बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर ये दशमलव आगे ले जाएं हम लोग तीन अंक, तो यहाँ पर हो जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो इतना आप लिख सकते हैं, गुणे दस की घात ध्यान दीजिए जो माइनस छः दिया गया था अब ये हो जाएगा माइनस का नौ, तीन अंक आप इधर ले गए तो यहाँ पर माइनस का तीन और जुड़ जाएगा इसमें। इसके अलावा गुणे यहाँ पर आपको दिया गया है दस बट्टे में दिया गया है चार दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस। यहाँ पर ध्यान दीजिए दस का गुणा अगर आप एक में करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। इसके अलावा गुणे दस की घात ध्यान दीजिए माइनस उन्नीस, ये ऊपर जाएगा तो प्लस में जाएगा और उन्नीस से ये वाले नौ निकल जाएंगे तो यहाँ पर बचेगा दस की घात दस, इतना हो जाएगा। बट्टे में ध्यान दीजिए कितना दिया गया है चार दशमलव आठ, अगर आप ये दशमलव काट दीजिए तो यहाँ पर लग जाएगा जीरो इस प्रकार से। अब इसके बाद सौ को आपको भाग करना है अड़तालीस से, तो लगभग इसका मान जो आएगा वो टू पॉइंट जीरो एट आएगा, आप भाग करके चेक कर लीजिएगा। इसके अलावा गुणे दस की घात दस इतना हो गया। यहाँ पर आप वैद्युत क्षेत्र ज्ञात कर रहे हैं इसलिए न्यूटन प्रति कूलाम ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर चालू करना है। याद रखिएगा कि यहाँ पर जो जी का मान है अपने जी बराबर यूज किया है यहाँ पर दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ये आपको याद रखना है। बाकी आप जी का मान नौ दशमलव आठ भी यूज कर सकते हैं, ये याद रखिएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर है कि सौ पिकोफैरड का समांतर प्लेट संधारित्र चार सौ वोल्ट तक आवेशित है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि सौ पिकोफैरड का समांतर प्लेट संधारित्र जो है ये चार सौ वोल्ट तक आवेशित है। यदि इसकी प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर दें तो प्लेटों के बीच नया विभवांतर क्या होगा और इसकी संचित ऊर्जा में क्या परिवर्तन होगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए सौ पिकोफैरड का समांतर प्लेट संधारित्र ये आपको यहाँ पर दिया गया है। संधारित्र का मतलब ये धारिता दी गई है, यहाँ पर आपको दिया गया है सी बराबर सौ पिकोफैरड। इससे आप ऐसा लिख सकते हैं सौ पिको को बदलने के लिए दस की घात माइनस बारह से गुणा करेंगे तो ये बदल जाएगा फैरड में। सौ का मतलब दस की घात दो होता है, अगर दस की घात दो आप यहाँ से निकाल दें तो ये आ जाएगा दस की घात माइनस दस फैरड। ये यहाँ पर समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता आ गई। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा है चार सौ वोल्ट तक आवेशित किया जाता है, ये यहाँ पर इसका विभवांतर दिया गया है वी, वी बराबर आपको दिया गया है चार सौ वोल्ट इतना। इसके बाद लिखा है यदि इसकी प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर दें तो सबसे पहले ध्यान दीजिए पर फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है सी बराबर एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी इतना होता है। यहाँ पर ये बात हो रही है वायु संधारित्र की। अगर यहाँ पर आप वायु संधारित्र का यूज नहीं करेंगे तो यहाँ पर के लग जाएगा, यानी कि परावैद्युतांक, तो ये इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपको ये दिया गया है, इससे आप मान लीजिए समीकरण नंबर एक। अब इसके बाद आप लिखेंगे यहाँ पर प्रश्नानुसार, यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसकी प्लेटों के बीच की दूरी आधी कर दें तो प्लेटों के बीच नया विभवांतर क्या होगा। आप मान लीजिए कि माना दूरी आधी करने पर, आधी करने पर नया विभवांतर, नया विभवांतर वी डैश और धारिता सी डैश है, इतना आप मान लीजिए। तो अब ध्यान दीजिए फार्मूला जब यहाँ पर लगाएंगे तो सी डैश बराबर यहाँ पर दिया गया है एप्सिलॉन नॉट ए, इतना हो जाएगा बटे। अब ध्यान दीजिए दूरी यहाँ पर जो है आधी कर दी गई, तो जहाँ पर हम लोगों ने डी यूज़ किया था वहाँ पर यूज़ होगा डी बाई टू, इतना होगा। ये टू पलट के ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा टू, इसके अलावा एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी इतना आ गया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी ये किसके बराबर है, सी के बराबर है। तो इसकी जगह पर आप क्या लिख सकते हैं, सी लिख सकते हैं। आप यहाँ पर लिख सकते हैं समीकरण एक से, यहाँ पर हो जाएगा फिर सी डैश बराबर टू और इसकी जगह पर आप लिख सकते हैं सी, इतना हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए फार्मूला होता है सी वी बराबर हो जाएगा सी डैश वी डैश, इतना होगा। तो अगर आप इसमें मान रखें तो अब ध्यान दीजिए आप यहाँ पर बता सकते हैं, चूंकि सी डैश बराबर अभी आपने ज्ञात किया है टू सी, इतना आपने ज्ञात किया, तो वही मान अब आपको यहाँ पर इसमें रखना है। तो यहाँ पर हो जाएगा सी वी बराबर सी डैश की जगह पर आप लिखेंगे टू सी, इतना हो जाएगा। इसके अलावा वी डैश, अगर आप यहाँ से वी डैश ज्ञात करते तो ये इधर बट्टे में आ जाएगा, यानी कि सी वी और बट्टे में आ जाएगा टू सी, इतना आएगा। इसमें आपका सी से सी कट जाएगा, ये हो जाएगा वी बट्टे टू। वी का मान आपको क्वेश्चन में दिया गया था पहले ही, वी का मान जब आपको क्वेश्चन में 400 वोल्ट दिया गया था, तो यहाँ पर आप मान रख दीजिए 400 बट्टे में हो जाएगा 2, तो वी डैश बराबर जब 2 से भाग करेंगे इसे तो ये आ जाएगा 200 वोल्ट। ये तो ये यहाँ पर जो है नया विभवांतर आ जाएगा। इस प्रकार से आप नया विभवांतर ज्ञात करेंगे। इसके अलावा संचित ऊर्जा में कितना परिवर्तन हुआ है ये ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप लिखेंगे प्रारंभिक संचित ऊर्जा, संचित ऊर्जा। इसके लिए आप फार्मूला यूज करिए यहाँ पर U बराबर हाफ सी वी स्क्वायर। तो ये हो जाएगा एक बटे दो गुणे, यहाँ पर C और V के मान आपको रखने हैं। तो C का मान आपको दिया गया है दस की घात माइनस दस और V का मान आपको दिया गया है चार सौ। तो यहाँ पर हो जाएगा C का मान दस की घात माइनस दस और V का मान हो जाएगा चार सौ का होल स्क्वायर, यानी कि U बराबर यहाँ पर आएगा एक बट्टे दो गुणे ये हो जाएगा दस की घात माइनस दस गुणे, इसका आपको वर्ग करना है तो ये हो जाएगा चार चौक सोलह। इसके अलावा ध्यान दीजिए दो जीरो थे, अब यहाँ पर जीरो हो जाएंगे आपके चार, वर्ग करने पर इतना आ जाएगा। इसके बाद u बराबर जब दो से आप इसे कैंसिल करेंगे तो दो अट्ठे सोलह, आठ बार जाएगा। इसके अलावा चार जीरो लगे हैं तो चार जीरो का मतलब आप लिख सकते हैं दस की घात चार, ऐसा दो से आप कैंसिल करेंगे दो अट्ठे सोलह, चार जीरो का मतलब दस की घात चार और गुणे में दिया गया है दस की घात माइनस दस, यानी कि ये यहाँ पर आ जाएगा आठ गुणे, ध्यान दीजिए दस से ये वाले चार निकल जाएंगे तो दस की घात आ जाएगा माइनस छः जूल। ये आ गई यहाँ पर प्रारंभिक संचित ऊर्जा। अब ज्ञात करेंगे आप अंतिम संचित ऊर्जा यहाँ पर, तो अब यहाँ पर लिखेंगे आप अंतिम संचित ऊर्जा। अब ध्यान दीजिए इससे आप मान लीजिए you dash से फॉर्मूला हो जाएगा half C dash V dash square, इतना, यानी कि जब दूरी आधी कर दी गई थी उसके बाद की कंडीशन है। तो ये हो जाएगा यू डैश बराबर one by two C dash, इसका मान आपको बताया गया सी डैश बराबर हम लोगों ने ज्ञात किया है टू सी, इतना हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है वी डैश स्क्वायर, चाहे तो आप वी डैश का मान भी ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर अगर लिखना चाहें तो ध्यान दीजिए आप ये लिख सकते हैं, चूंकि सी डैश बराबर हम लोगों ने ज्ञात किया है टू सी, इसके अलावा वी डैश बराबर ज्ञात किया गया है वी बाई टू। यहाँ पर ध्यान दीजिए इसके पहले जो भी हम लोगों ने ज्ञात किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं वी डैश बराबर कितना आया था वी बाई टू, ये हम लोगों ने ज्ञात किया था यहाँ पर वी डैश बराबर वी बाई टू, और इसके अलावा यहाँ पर हम लोगों ने सी डैश का मान ज्ञात किया था टू सी, तो वही मान जो है यहाँ पर इसमें रखा गया है। तो यहाँ पर सी डैश की जगह पर टू सी और वी डैश की जगह पर हो जाएगा वी बाई टू। तो यहाँ पर वी डैश का जब आप मान रखेंगे तो ये हो जाएगा वी बाई टू का होल स्क्वायर। अब ध्यान दीजिए यू डैश बराबर यहाँ पर ये दो से दो कट जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए इसका जब वर्ग करेंगे तो बट्टे में दो है, वर्ग करने पर कितना हो जाएगा चार, यानी कि एक बट्टे चार सी वी स्क्वायर ऐसा आएगा। आप चाहे तो इससे ऐसा लिख दीजिए वन बाई टू, फिर इसके बाद आप लिख सकते हैं one by two C V square, ऐसा आप लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए वन बाई फोर था, इसे आपने लिख दिया वन बाई टू, इसके अलावा one by two C V square, ऐसा क्यों लिखा गया है ध्यान दीजिए यहाँ पर अभी हम लोगों ने यहाँ पर जो है इसमें ध्यान दीजिए one by two C V square, इसका मान अभी हम लोगों ने ज्ञात किया है one by two C V square, इसे आपने सॉल्व किया था तो आठ गुणे दस की घात माइनस छः जूल आया था। तो वही मान अब आप यहाँ पर इसकी जगह पर लिख सकते हैं, यानी कि एक बट्टे दो ये वाला हो जाएगा और इसका मान आपने ज्ञात किया है आठ गुणे दस की घात माइनस छः इतना, ये याद रखिएगा। चाहे तो आप यहाँ पर डायरेक्ट उसका मान रख दीजिए या फिर दूसरा भी ऑप्शन है, आप दोबारा से यहाँ पर सी और वी के मान रख के दोबारा से इसे आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं, या फिर आपके पास दूसरा ऑप्शन भी था, आप यहाँ पर डायरेक्ट सी डैश और वी डैश के मान रख के उससे आप सॉल्व कर सकते थे। तो ये इतना आएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यू डैश बराबर यहाँ पर दो से इससे कैंसिल कर दीजिए, ये हो जाएगा फोर, इसके अलावा हो जाएगा इंटू टेन की पावर यहाँ पर हो जाएगा माइनस का सिक्स इतना, और ये हो जाएगा जूल। अब आपको यहाँ पर ज्ञात करना है ऊर्जा में परिवर्तन, तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे अतः संचित ऊर्जा में परिवर्तन, तो इसके लिए आप यूज करेंगे डेल्टा यू बराबर यू माइनस यू डैश. तो यू का मान अभी हम लोगों ने ज्ञात किया है आठ गुणे दस की घात माइनस छः, फिर माइनस यू डैश का मान ये ज्ञात किया गया है चार गुणे दस की घात माइनस छः, आठ से चार घटा दीजिए तो ये आ जाएगा चार गुणे दस की घात माइनस छः जूल। ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना रहेगा। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि चित्र में दिखाए संधारित्र में संचित ऊर्जा ज्ञात कीजिए। ये संधारित्र दिया गया है, इसमें संचित ऊर्जा आपको ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर ये तीन प्रतिरोध दिए गए हैं, तो इन्हें आप मान लीजिए कि आर वन बराबर आपको दिया गया है दो ओम, इसके अलावा are to बराबर दिया गया है तीन ओम और आर थ्री बराबर दिया गया है पाँच ओम, इतना आपको दिया गया है। अब ध्यान दीजिए यहाँ से धारा प्रवाहित हो रही है और इधर से यहाँ पर धारा निकल रही है, यानी कि तीनों में एक ही धारा यहाँ पर प्रवाहित हो रही है। तो इन तीनों का क्रम जो होगा वो श्रेणी क्रम होगा, यानी कि यहाँ पर आप यूज करेंगे आर बराबर R one plus R two plus R three, ये फॉर्मूला यूज होगा। तो ये हो जाएगा आर बराबर आर वन का मान दो, इसका तीन पाँच और बराबर, ध्यान दीजिए तो तीनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दस ओम, ये आ गया प्रतिरोध। इसके अलावा धारा आपको दी गई है यहाँ पर टू एम्पियर। तो अब ज्ञात कीजिए विभव, यानी कि V बराबर होता है I into R, I का मान दो, आर का मान दस, बराबर हो जाएगा बीस वोल्ट। इतना आपको ऊर्जा ज्ञात करनी है तो फार्मूला होता है U बराबर हाफ सी वी स्क्वायर, क्योंकि संधारित्र में संचित ऊर्जा पूछी गई, ये फार्मूला लगा दीजिए एक बट्टे दो गुणे सी, यानी कि धारिता, ध्यान दीजिए ये आपको मान जो दिया गया ये वाला सी का है, आप चाहे तो लिख सकते हैं सी बराबर तीन माइक्रोफैराड, इसे आप चेंज करेंगे तो तीन गुणे दस की घात माइनस छः फैराड, ये मान आपको यहाँ पर सी का यूज़ करना है, तो ये हो जाएगा तीन गुणे दस की घात माइनस छः। इसके अलावा वी, वी का मान यहाँ पर हो जाएगा बीस का स्क्वायर, तो ये आएगा ध्यान दीजिए एक बट्टे दो गुणे तीन गुणे यहाँ पर दस की घात माइनस छः, यहाँ पर इसका वर्ग करेंगे तो दो दूनी चार, यानी कि ये हो जाएगा आपका चार सौ। दो से आप इसे कैंसिल कर दीजिए तो ये आ जाएगा आपका दो सौ। इसमें आप गुणा करिए तो दो तिहाई यहाँ पर हो जाएगा छः, यानी कि छः सौ गुणे दस की घात माइनस छः। ऊर्जा है इसलिए जूल। अगर इसे आप मानक रूप में लिखते हैं तो अभी दशमलव यहाँ पर होगा, दशमलव दो अंक आपका इधर आना चाहिए, तो ये हो जाएगा छः दशमलव जीरो गुणे दस की घात, ध्यान दीजिए दो अंक दशमलव इधर आएगा तो घात प्लस में दो बढ़ेगी, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा माइनस का चार जूल। ये यहाँ पर इसका आंसर होगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना रहेगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक समांतर प्लेट वायु संधारित्र की धारिता जो है वो तीन माइक्रोफैराड है। इसके बाद लिखा है के परावैद्युतांक तथा थ्री डी बाई फोर मोटाई की प्लेट को जब संधारित्र की प्लेटों के बीच रखते हैं तब संधारित्र की धारिता जो है वो छः माइक्रोफैराड हो जाती है। के का मान ज्ञात कीजिए, जहां डी जो है वो संधारित्र की प्लेटों के बीच की दूरी है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर प्लेट जो है वायु संधारित्र की धारिता दी गई है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं सी नॉट बराबर फार्मूला क्या होता है, ये होता है एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे डी, इतना होता है। और इसका मान आपको दिया गया है थ्री माइक्रोफैराड, यहाँ पर हो जाएगा थ्री माइक्रोफैराड, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए अब यहाँ पर बताया गया था के परावैद्युतांक तथा थ्री डी बाई फोर मोटाई, यानी कि ये टी का मान दिया गया, टी बराबर आपको दिया गया है थ्री डी बट्टे फोर इतना हो जाएगा। ये आपको यहाँ पर मोटाई दी गई है। इसके बाद आप लिखेंगे यहाँ पर प्रश्नानुसार, इसमें बताया गया था कि प्लेट को जब संधारित्र की प्लेटों के बीच रखते हैं, यानी कि जब इसके बीच यहाँ पर परावैद्युत पदार्थ रखा जाता है, तब जो संधारित्र की धारिता है वो छः माइक्रोफैराड हो जाती है। यानी कि आप बताएंगे यहाँ पर सी बराबर फार्मूला क्या होता है, एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे D minus T plus T by K, ये फार्मूला होता है। और यहाँ पर आपको सी का मान दिया गया है, सी बराबर आपको बताया गया है छः माइक्रोफैराड। यहाँ पर आप बता सकते हैं परावैद्युतांक रखने पर इतना यहाँ पर जो है परावैद्युतांक रखा गया है, तब यहाँ पर धारिता ये हो जाएगी। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप सी का मान रखिए, सी का मान कितना है छः बराबर, यहाँ पर हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये दिया गया डी माइनस टी, टी का आप मान रखिए, ये वाला हो जाएगा थ्री डी बट्टे फोर, इसके बाद प्लस यहाँ पर भी आपको टी दिया गया, इसकी जगह पे यही मान रखना है थ्री डी बट्टे फोर, इसके अलावा यहाँ पर बट्टे में आपको दिया गया के, इतना हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर होगा एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे, बट्टे में ध्यान दीजिए इन दोनों में आप लासा लीजिए, इसका लासा आ जाएगा फोर, इधर गुणा होगा तो ये हो जाएगा फोर डी, और फोर डी से ये वाला थ्री डी घटाएंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा डी। इसके अलावा ध्यान दीजिए प्लस यहाँ पर हो जाएगा थ्री डी और बट्टे में हो जाएगा फोर के, ये इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है सिक्स, ये हो जाएगा सिक्स बराबर एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे, बट्टे में क्या करना है, अब की बार आपको यहाँ पर डी कॉमन लेना है। इसमें जब डी कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा वन बाई फोर और यहाँ पर बचेगा थ्री बट्टे फोर के, इतना यहाँ पर बच जाएगा। इसमें आपको डी कॉमन लेना है तो यहाँ पर बचेगा वन बट्टे ध्यान दीजिए फोर, यहाँ पर हो जाएगा वन बट्टे फोर और प्लस यहाँ पर बचेगा थ्री बट्टे फोर के, इतना हो गया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए जो आपको यहाँ पर मान दिया गया ये वाला, आप चाहे तो इसे मान लीजिए समीकरण नंबर एक, ध्यान दीजिए एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे डी बराबर कितना है थ्री माइक्रोफैराड। तो वही अब ध्यान दीजिए यहाँ पर इसे आप ऐसा लिख सकते हैं सिक्स बराबर, या फिर दूसरा ऑप्शन है ये जो बट्टे में दिया गया ब्रैकेट में इसका आप इधर गुणा करिए, तो जब ये इधर गुणे में आएगा तो यहाँ पर हो जाएगा वन बाई फोर, इसके अलावा प्लस थ्री बट्टे फोर के, इतना हो गया। ध्यान दीजिए ये जो है यहाँ पर इधर गुणे में आ गया। इसके अलावा इधर बचेगा आपका एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे डी। अब आप लिख सकते हैं यहाँ पर समीकरण एक से, यानी कि एप्सिलॉन नॉट ए बट्टे डी की जगह पर आपको तीन रख देना है, यही मान आपको दिया गया। तो ये हो जाएगा one by four plus three बट्टे में हो जाएगा फोर के इंटू में हो जाएगा सिक्स बराबर, इसकी जगह पे आप समीकरण एक से मान रखेंगे तो ये हो जाएगा तीन। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर इसे कैंसिल कर सकते हैं, तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, तो ये हो जाएगा one by four plus three बट्टे में हो जाएगा फोर के बराबर, ये दो इधर बट्टे में ले आइए तो वन बट्टे दो हो जाएगा। अब यहाँ पर हो जाएगा थ्री बट्टे में फोर के बराबर, इसको आप उधर ले जाइए तो एक बट्टे दो माइनस एक बट्टे चार, इसका आप लाशा लीजिए, ये आ जाएगा चार, दो दूनी चार, दो बार जा रहा है यहाँ पर दो से गुणा कर दीजिए, माइनस चार एक कम चार, एक बार गया, दो से एक घटाएंगे तो एक बट्टे चार। यहाँ पर ध्यान दीजिए ये दिया गया आपको थ्री बट्टे में है फोर के बराबर में है वन बाई फोर इतना, तो यहाँ पर ये फोर से फोर कट जाएगा, के का वन में गुणा करेंगे तो के आ जाएगा और बराबर में आ जाएगा थ्री, ये यहाँ पर जो है के का मान हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। इसके बाद ध्यान दीजिए तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि एक उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस की फोकस दूरी क्रमशः 10 सेंटीमीटर व 50 सेंटीमीटर है। दोनों लेंस जो है संपर्क में रखे हैं तथा इस युग्म से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है। वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए, यानी कि आपको प्रतिबिंब की दूरी यहाँ पर ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए उत्तल लेंस फिर अवतल लेंस की फोकस दूरी दी गई है, यानी कि यहाँ पर आपको दिया गया है एफ वन बराबर मान लीजिए दस सेंटीमीटर, ये हो गया, ये आपका दिया गया है उत्तल लेंस, इतना हो जाएगा। इसके अलावा दूसरा दिया गया है पचास सेंटीमीटर, इससे आप मान लीजिए एफ टू बराबर पचास सेंटीमीटर। अवतल लेंस की फोकस दूरी जो है वो ऋणात्मक लेते हैं तो इसका मान हो जाएगा माइनस, ये आपका है यहाँ पर अवतल लेंस। इसके बाद बताया गया था कि दोनों जो है संपर्क में रखे हैं, तो अब ध्यान दीजिए फार्मूला होता है वन बटे एफ बराबर वन बटे एफ वन प्लस वन बटे एफ टू। इसमें आपको मान रखना है तो वन बटे एफ वन का मान रखेंगे, ये हो जाएगा दस। इसके बाद यहाँ पर दिया गया प्लस, लेकिन एफ टू का मान जो है वो माइनस में है तो प्लस माइनस मिलके यहाँ पर आ जाएगा माइनस पचास, इतना हो गया। इसका जब आप लाशा लेंगे तो इसका लाशा आ जाएगा यहाँ पर पचास, ये जो है यहाँ पर इसका लाशा आएगा। अब ध्यान दीजिए जब दस से भाग करेंगे तो दस पच्चीस पचास, पाँच बार जा रहा है तो यहाँ पर आप पाँच से गुणा करके लिख दीजिए। इसके बाद यहाँ पर पचास दिया गया तो ऊपर आ जाएगा वन, यानी कि पाँच से आप एक घटाएंगे यहाँ पर तो ये आ जाएगा चार और बट्टे में आ जाएगा पचास, इतना आया। या फिर आप इससे अगर और कैंसिल करेंगे तो दो दूनी चार और यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस। तो ये मान आया है वन बाई एफ का।
यहाँ पर आप चाहे तो एफ भी लिख सकते हैं, यानी कि एफ बराबर ज्ञात करेंगे तो ये संख्या पलट जाएगी, यानी कि ये आ जाएगा पच्चीस बट्टे दो सेंटीमीटर। तो ये आ गई आपकी फोकस दूरी, लेकिन आपको ज्ञात करना है प्रतिबिंब की स्थिति। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर बताएंगे इसमें चूंकि फॉर्मूला होता है वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U, इतना होता है। अब आपको इसमें मान रखना है, तो ध्यान दीजिए वन बाई एफ, इसका मान अभी आपने ज्ञात किया है दो बट्टे पच्चीस, यहाँ पर आप रख दीजिए दो बट्टे पच्चीस। इसके बाद ध्यान दीजिए बराबर वन बट्टे वी आपको ज्ञात करना है माइनस वन बट्टे यू का मान आपको दिया गया है, ध्यान दीजिए पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर, ये मान आपको यू का दिया गया है, यू बराबर पच्चीस सेंटीमीटर। वस्तु की दूरी हम लोग ऋणात्मक लेते हैं तो इसका मान माइनस में लिया जाएगा, तो यहाँ पर आप रखेंगे माइनस पच्चीस, तो ये हो जाएगा प्लस पच्चीस, इतना आ जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आपको ज्ञात करना है यहाँ से वन अपान वी, तो ये इधर आएगा यानी कि दो बट्टे पच्चीस माइनस इधर आएगा तो माइनस में आएगा एक बट्टे पच्चीस, दोनों का लाशा ध्यान दीजिए आ जाएगा पच्चीस, क्योंकि हर बराबर है और हर बराबर होता है तो ऊपर की संख्याएं घट जाएंगे। यहाँ पर तो ध्यान दीजिए दो से एक घटाएंगे ये आ जाएगा एक, तो वन बट्टे वी का मान है वन बाई ट्वेंटी फाइव, यानी कि वी बराबर यहाँ से अगर आप ज्ञात करेंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस सेंटीमीटर। ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि ये जो है यहाँ पर प्रतिबिंब की स्थिति हो जाएगी। इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसे सॉल्व करना रहेगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक वस्तु किसी पर्दे से साठ सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। एक वस्तु है जो कि पर्दे पर, यहाँ पर ध्यान दीजिए, पर्दे से साठ सेंटीमीटर की दूरी पर है। एक उत्तल लेंस को इनके बीच जो है दो भिन्न स्थानों पर रखने से पर्दे पर दो बार जो है वास्तविक प्रतिबिंब बनते हैं। यदि प्रतिबिंबों की लंबाइयां यहाँ पर दी गई हैं नौ सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर हों तो वस्तु की लंबाई तथा लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है कि एक वस्तु जो है किसी पर्दे से साठ सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, यानी कि वस्तु से पर्दे की दूरी आपको ये दी गई है, यानी कि आप बता सकते हैं यहाँ पर चूंकि v प्लस यू बराबर आपको दिया गया है साठ सेंटीमीटर। यही पॉइंट आपको समझना है क्योंकि ये जो दूरी दी गई है वस्तु से पर्दे की दूरी दी गई है और वस्तु से पर्दे की दूरी होती है v प्लस यू, इतना हो जाएगा यहाँ पर। अब इससे आप चाहे तो मान लीजिए समीकरण नंबर वन, इतना हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए प्रतिबिंबों की लंबाइयां दी गई हैं, यहाँ पर आई वन मान लीजिए पहला प्रतिबिंब ये आपको दिया गया है नौ सेंटीमीटर। इसके अलावा दूसरा प्रतिबिंब मान लीजिए आई टू, ये आपको दिया गया है फोर सेंटीमीटर, इतना हो गया। यहाँ पर आपको वस्तु की लंबाई, वस्तु की लंबाई, इससे आप मान लीजिए ओ से, इसका मान आपको यहाँ पर ज्ञात करना है, ये वस्तु की लंबाई हो जाएगी। इसके अलावा आपको फोकस दूरी यानी कि एफ का मान जो है यहाँ पर ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले फॉर्मूला होता है ओ बराबर अंडर रूट आई वन गुणे आई टू, ये फार्मूला होता है। इसमें आप मान रखेंगे तो अंडर रूट आई वन इसका मान हो जाएगा नौ गुणे आई टू का मान हो जाएगा चार, दोनों का गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा छत्तीस, इसका वर्गमूल निकालेंगे तो ये आ जाएगा छः सेंटीमीटर। तो ये यहाँ पर जो है वस्तु की लंबाई आ गई। अब आपको ज्ञात करना है फोकस दूरी। फोकस दूरी ज्ञात करने के लिए आपको वस्तु की दूरी और प्रतिबिंब की दूरी पता होनी चाहिए। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर बताएंगे चूंकि आवर्धन जो होता है इसे हम लोग लिखते हैं एम से, फार्मूला होता है वी बटे यू, या फिर आप लिख सकते हैं आई बटे ओ, ये जो है फार्मूला होता है। तो अगर ध्यान दीजिए यहाँ पर हम लोग मान रखें तो ये हो जाएगा v बटे यू बराबर, तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ये I one और आई टू दो मान आपको दिए गए हैं, इसमें से आपको एक मान ले लेना है। तो आई की जगह पे आप मान लीजिए यहाँ पर नौ ले लीजिए, इतना हो गया, बटे ओ का मान आपने ज्ञात किया है यानी कि छः, इतना हो जाएगा। ध्यान दीजिए ये हो जाएगा तीन त्रिक का नौ, तीन दूनी छः, इतना हुआ। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए यहाँ पर ये मान आया है v बटे यू बराबर तीन बटे दो, इतना आया है। अगर मान लीजिए आप यहाँ से v का मान ज्ञात करें तो ध्यान दीजिए ये हो जाएगा फिर v बराबर तीन बटे दो, u जो बटे में था वो इधर आ जाएगा इस प्रकार से। इसको आप मान लीजिए यहाँ पर समीकरण नंबर दो। इसके बाद ध्यान दीजिए समीकरण एक व दो से, समीकरण एक में आपको क्या दिया गया था, ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है v प्लस यू बराबर साठ, तो यहाँ पर दिया गया है v प्लस यू बराबर साठ, इतना आपको दिया गया है। तो यहाँ पर जो v है इसकी जगह पर आपको ये वाला मान रखना है, यानी कि इस v की जगह पे आप ये वाला मान रखिए। तो जब आप यहाँ पर इसमें मान रखेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा तीन बट्टे दो यू, इतना हो जाएगा। अब आप यहाँ पर इसका लासा ले सकते हैं, लासा आ जाएगा दो, यहाँ पर हो जाएगा थ्री यू प्लस इसका गुणा हो जाएगा टू यू बराबर में हो जाएगा साठ, ये जुड़ जाएगा यहाँ पर तो तीन दो मिलके हो जाएगा फाइव यू, इतना हो जाएगा बराबर। इसका आप गुणा कर सकते हैं, ये हो जाएगा एक सौ बीस, यू बराबर एक सौ बीस बट्टे पाँच, यानी कि u बराबर पाँच से आप भाग करेंगे तो पाँच दूनी दस, इसके अलावा पाँच चौको बीस, u का मान आ जाएगा इतना, यानी कि u बराबर आ गया चौबीस सेंटीमीटर। अब आप यहाँ पर समीकरण दो का यूज करिए, समीकरण दो से। अब आप यहाँ पर जो है इसमें समीकरण नंबर दो का यूज करेंगे, इसके लिए ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर जब आप समीकरण दो यूज करेंगे तो ये दिया गया है v बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए तीन बटे दो यू, यू का मान आपने ज्ञात किया है तो यहाँ पर आ जाएगा चौबीस इतना। अब आप यहाँ पर इसे कैंसिल करिए तो दो एक कम दो, इससे कैंसिल करेंगे दो एक कम दो, दो दूनी चार, यानी कि ये आ जाएगा v बराबर, यहाँ पर बारह का गुणा कर दीजिए इसमें तो बारह तय हो जाएगा छत्तीस सेंटीमीटर। ये आपको v का मान मिल गया। तो अब आपको जो है यहाँ पर u और v इनके मान जो है मिल गए, ये u का मान हो गया, ये v का मान हो गया। तो अब आप फोकस दूरी ज्ञात कर सकते हैं वन बाई एफ बराबर one upon v minus one upon u, इसका जो है आपको यहाँ पर प्रयोग करना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक बटे वी का मान आपने ज्ञात किया है, ये हो जाएगा छत्तीस, इसके अलावा u का मान है चौबीस, तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटे चौबीस। तो यहाँ पर ये जो एक बटे चौबीस लिखा गया है इसमें ध्यान दीजिए ये अपने u का मान रखा है और u का मान हमेशा जो है ऋणात्मक लेते हैं, तो यहाँ पर आपको माइनस यूज करना है। तो ये हो जाएगा वन बाई एफ बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए एक बटे छत्तीस माइनस माइनस मिलके हो जाएगा प्लस एक बटे चौबीस इतना आ जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर वन बाई एफ बराबर, इसका आप लाशा ले लीजिए, लाशा लेंगे तो लाशा आ जाएगा बहत्तर, छत्तीस से भाग करेंगे दो बार जाएगा, दो से गुणा कर दीजिए, चौबीस से करेंगे तो तीन बार जाएगा, यहाँ पर तीन से गुणा कर दीजिए, ये हो जाएगा पाँच बटे बहत्तर। ये मान है एक बटे एफ का, जब एफ ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा बहत्तर बटे पाँच इतना आएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए पाँच से इसे जब भाग करेंगे आप तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा पाँच एक कम पाँच, यहाँ पर बचेगा दो, ये हो जाएगा बाईस, यानी कि पाँच चौको बीस, यहाँ पर फिर बचेगा दो, यानी कि दशमलव लगाएंगे पाँच चौको बीस, तो ये आएगा चौदह दशमलव चार सेंटीमीटर। ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि एक प्रिज्म का अपवर्तन कोण जो है वो साठ डिग्री है, जब प्रकाश किरण पैंतालीस डिग्री पर प्रिज्म पर आपतित होती है तो अल्पतम विचलन होता है, अल्पतम विचलन कोण ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको अल्पतम विचलन कोण ज्ञात करना है। सबसे पहले ध्यान दीजिए अपवर्तन कोण दिया गया है, इससे आप लिख सकते हैं ए से, ये आपको दिया गया है साठ डिग्री। इसके अलावा जब प्रकाश किरण पैंतालीस डिग्री पर आपतित होती है, ये आपको आपतन कोण दिया गया है पैंतालीस डिग्री। और यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको अल्पतम विचलन कोण यानी कि डेल्टा एम इसका मान जो है ज्ञात करना है। ध्यान दीजिए फार्मूला ये होता है आई बराबर ए प्लस डेल्टा एम बटे टू इतना होता है। अगर इस दो का इधर हम लोग गुणा करें तो ये हो जाएगा टू आई, इसके बाद ध्यान दीजिए ए आप इधर ले आइए तो ये हो जाएगा माइनस ए बराबर कितना हो जाएगा डेल्टा एम, यानी कि डेल्टा एम बराबर यहाँ पर हो जाएगा दो गुणे आई का आप मान रख दीजिए, ये हो जाएगा पैंतालीस डिग्री, इसके बाद माइनस ए का आप मान रख दीजिए, यहाँ पर हो जाएगा साठ डिग्री। तो ये आएगा फिर डेल्टा एम बराबर पैंतालीस दूना नब्बे माइनस साठ यानी कि बराबर आ जाएगा तीस डिग्री। ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है किसी पतले प्रिज्म से उत्पन्न न्यूनतम विचलन कोण जो है वो दस डिग्री है। प्रिज्म कोण ज्ञात कीजिए। प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक जो है एक दशमलव पाँच है। तो यहाँ पर आपको न्यूनतम विचलन कोण यानी कि डेल्टा एम दिया गया है दस डिग्री, दस डिग्री। इसके अलावा यहाँ पर ध्यान दीजिए अपवर्तनांक दिया गया है एन बराबर एक दशमलव पाँच और यहाँ पर जो है आपको प्रिज्म कोण ज्ञात करना है यानी कि ए का मान ज्ञात करना है। और बात हुई है पतले प्रिज्म की, तो यहाँ पर आप इसमें लिख सकते हैं पतले प्रिज्म हेतु। इसके लिए फॉर्मूला होता है डेल्टा एम बराबर N minus one into A, ये फॉर्मूला होता है। इसी में अब आपको मान रखना है, डेल्टा एम का मान हो जाएगा दस, इसके अलावा एन का मान एक दशमलव पाँच माइनस एक और ये हो जाएगा ए, तो ये हो जाएगा दस बराबर, इसको आप घटाएंगे तो ज़ीरो दशमलव पाँच ए। यहाँ से आप ए का मान ज्ञात करेंगे तो ये बट्टे में आ जाएगा दस बट्टे ज़ीरो दशमलव पाँच, दशमलव आप काट दीजिए ऊपर एक ज़ीरो बढ़ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा सौ बट्टे पाँच, दशमलव काटेंगे तो ऊपर ज़ीरो बढ़ जाएगा, यानी कि ए बराबर पाँच दूनी दस और ज़ीरो यानी कि बीस डिग्री, ये यहाँ पर जो है प्रिज्म कोण आ जाएगा। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर लिया गया है इसमें कि कांच से निर्मित एक पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण चार डिग्री, जैसे भी आपको बताया गया था सेम उसी प्रकार से है, यहाँ पर भी आपको अपवर्तनांक दिया गया है, प्रिज्म कोण ज्ञात करना है। केवल अब की बार जो विचलन कोण है इसका मान दे दिया गया है आपको फोर डिग्री, अपवर्तनांक आपको दिया गया है एन बराबर एक दशमलव पाँच। पतले प्रिज्म के लिए आपको बताया गया है कि डेल्टा एम बराबर होता है N minus one into A.
सेम क्वेश्चन है, इसका मान आप रख दीजिए, एन का मान हो जाएगा एक दशमलव पाँच माइनस एक इंटू ए, यानी कि यहाँ पर जब इसे आप घटाएंगे तो ज़ीरो दशमलव पाँच ए आ जाएगा। ए बराबर ज्ञात करेंगे तो ये बटे में आएगा, यानी कि चार, इसके अलावा ज़ीरो दशमलव पाँच, दशमलव काटेंगे ऊपर एक ज़ीरो बढ़ जाएगा। इसके बाद ए बराबर पाँच से भाग करेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि आठ डिग्री, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन जो है ये ऑब्जेक्टिव में या फिर एक अंक में जो है अक्सर पूछे जाते हैं। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन है कि एक निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति जो है तीस सेंटीमीटर से अधिक दूर की वस्तु को जो है स्पष्ट नहीं देख सकता है। अनंत पर स्थित वस्तु को देखने के लिए कितने फोकस दूरी के तथा किस प्रकार के लेंस की आवश्यकता होगी। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर फोकस दूरी आपको ज्ञात करनी है। यहाँ पर लिखा है अनंत पर स्थित वस्तु को देखने के लिए, यानी कि वस्तु की दूरी जो है वो हो जाएगी इनफाइनाइट, इसका मान आप माइनस में लेंगे। इसके अलावा ध्यान दीजिए तीस सेंटीमीटर से अधिक दूर की वस्तु को नहीं देख पा रहा है, दूर की वस्तु नहीं देख पा रहा है, इसका मतलब प्रतिबिंब जो है उसका पीछे ही बन जाता है। तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब की दूरी होगी इसका भी मान माइनस में लिया जाएगा, ये हो जाएगा तीस सेंटीमीटर। अब फार्मूला आप लगाएंगे तो वन बट्टे एफ बराबर होता है वन बट्टे वी माइनस वन बट्टे यू. वन बट्टे वी का मान यहाँ पर हो जाएगा, ध्यान दीजिए तीस, ये मान आपको माइनस में रखना है। इसके बाद माइनस वन बट्टे यू का मान माइनस इनफाइनाइट रखेंगे, इतना हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर ये आ जाएगा माइनस का एक बट्टे तीस, वन बट्टे इनफाइनाइट का मान ज़ीरो होता है, तो यहाँ पर वन बाई एफ है, यानी कि एफ बराबर कितना आएगा माइनस का तीस सेंटीमीटर, इतना आया। और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि फोकस दूरी जो है वो अवतल लेंस के ऋणात्मक होती है, यानी कि आप बता सकते हैं इसमें कि अतः तीस सेंटीमीटर फोकस दूरी, फोकस दूरी के अवतल लेंस की आवश्यकता होगी, अवतल लेंस की आवश्यकता होगी। इस प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब अवतल लेंस लिख दिया गया तो यहाँ पर फिर आपको माइनस लगाने की आवश्यकता नहीं है, ये याद रखिएगा। अवतल से पता चल जाएगा कि ये जो है इसका मान ऋणात्मक लिया जाएगा, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि यदि समान आयाम ए की दो प्रकाश तरंगों के व्यतिकरण से परिणामी तरंग का आयाम जो है वो ए ही प्राप्त हो, तब दोनों तरंगों के मध्य कलांतर क्या होगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, यदि समान आयाम की दो प्रकाश तरंगे, यानी कि दो तरंगों के आयाम दिए गए हैं ए वन बराबर ए टू बराबर ए, इतना आपको दिया गया है। इसके अलावा लिखा है परिणामी तरंग का आयाम जो है ए है, परिणामी तरंग का आयाम यानी कि ए, इसका मान भी जो है यहाँ पर ए है, ये आपको क्वेश्चन में दिया गया है। इन तीनों के मान जो है यहाँ पर ए है। अब फार्मूला क्या होता है, ध्यान दीजिए, ए बराबर फार्मूला होता है under root A one square plus A two square plus two A one A two, इसके अलावा कॉस फाई, ये फार्मूला होता है। तो अब ध्यान दीजिए, अगर आप इसमें मान रखेंगे तो इसका मान है ए बराबर अंडर रूट, ध्यान दीजिए यहाँ पर इसका भी मान कितना दिया गया है यहाँ पर, ये है ए स्क्वायर हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पर ए और यहाँ पर ए रखेंगे तो ये भी आपका ए स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा कॉस फाई, यानी कि ए बराबर अंडर रूट, ध्यान दीजिए जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा two A square plus two A square cos phi, इतना हो गया, यानी कि ए बराबर अंडर रूट यहाँ पर इन दोनों में टू ए स्क्वायर कॉमन, तो यहाँ पर आएगा वन प्लस यहाँ से ये कॉमन हो गया तो यहाँ पर बचेगा कॉस फाई इतना। अब इसका आप वर्ग कर दीजिए, यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें वर्ग करने पर, जब आप वर्ग करेंगे तो इधर हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर इधर अंडर रूट हट जाएगा, ये हो जाएगा two A square one plus cos phi, ये इतना आ जाएगा। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप इसे वन प्लस कॉस फाई ऐसा लिखिए। जब आप इसका मान ज्ञात करेंगे तो ये वाली संख्या इधर इसके बट्टे में आएगी, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा ए स्क्वायर और बट्टे में आ जाएगा two A square, two A square इतना हो गया। तो अब यहाँ पर जो है इसमें ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, तो कॉस फाई बराबर यहाँ पर वन बाई टू, वन आपका इधर जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का वन, यानी कि कॉस फाई बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए वन से एक बट्टे दो आप घटाएंगे तो ये माइनस का एक बट्टे दो आ जाएगा, यानी कि लासा लेके चालू करेंगे तो यहाँ पर इसका मान इतना आ जाएगा। तो ये हो जाएगा कॉस फाई बराबर माइनस एक बट्टे दो मान होता है कॉस एक सौ बीस का, ये मान होता है एक सौ बीस डिग्री का, यानी कि फाई बराबर आ जाएगा एक सौ बीस डिग्री। ये यहाँ पर जो है कलांतर हो जाएगा। यही मान आपको यहाँ पर ज्ञात करना था, यानी कि कलांतर क्या होगा ये पूछा गया था। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला, अगला यहाँ पर है कि 6000 एंगस्ट्राम तरंग दैर्ध्य का प्रकाश जो है छः गुणे दस की घात माइनस चार सेंटीमीटर चौड़ी झिर्री पर अभिलंबवत पड़ता है। तृतीय निम्निष्ठ की कोणीय स्थिति ज्ञात कीजिए। सबसे पहले ध्यान दीजिए आपको यहाँ पर तरंग दैर्ध्य यानी कि लेमडा बराबर दिया गया है 6000 एंगस्ट्राम। इससे अगर आप मीटर में बदलेंगे तो ये हो जाएगा छः हज़ार गुणे दस की घात माइनस दस मीटर, ऐसा लिख सकते हैं। या फिर इसे आप ऐसा भी लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए छः गुणे दस की घात माइनस सात मीटर। दशमलव ध्यान दीजिए भी लास्ट में तीन अंक इधर ले तो यहाँ पर घात जो है तीन कम हो जाएगी, तो इतना हो गया। अब इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको स्लिट की चौड़ाई दी गई है, यानी कि ई बराबर दिया गया है छः गुणे दस की घात, यहाँ पर आपको दिया गया है माइनस चार सेंटीमीटर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए जो मान दिया गया है ये सेंटीमीटर में है, अगर इसे आप मीटर में बदलेंगे तो छः गुणे दस की घात माइनस चार, मीटर में बदलने के लिए दस की घात माइनस दो से गुणा हो जाएगा और ये बदल जाएगा मीटर में, यानी कि ई बराबर आप बता सकते हैं छः गुणे दस की घात माइनस छः मीटर, इतना हो गया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें आपको मान ज्ञात करना है तृतीय निम्निष्ठ की कोणीय स्थिति का, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं तृतीय निम्निष्ठ की कोणीय स्थिति, कोणीय स्थिति बराबर होता है यहाँ पर ध्यान दीजिए plus minus three lambda by E. यहाँ पर तृतीय की बात हुई है इसलिए तीन हो जाएगा, इसके अलावा लेमडा बाई ई। अब आपको इसी में जो है यहाँ पर मान रख देना है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा प्लस माइनस ध्यान दीजिए थ्री लेमडा का आप मान रखेंगे छः गुणे दस की घात माइनस सात बट्टे यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा छः गुणे दस की घात यहाँ पर हो जाएगा माइनस छः, इतना हुआ। इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है इसमें ये छः से छः कट जाएगा, यहाँ पर ये आएगा plus minus three into ten की पावर, ये ऊपर जाएगा तो प्लस में जाएगा और सात से छः घट जाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का वन, यानी कि plus minus three into ten की पावर माइनस वन। चाहे तो आप इतना लिख सकते हैं या फिर ध्यान दीजिए इसे आप ऐसा लिख दीजिए plus minus zero point three, इस प्रकार से इतना आप यहाँ पर लिख सकते हैं। ये मान जो होगा आपका रेडियन में लिखा जाएगा, तो ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। दस की घात माइनस एक थी तो दशमलव एक अंक आगे लिए हैं, तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे ज्ञात कर सकते हैं। इसके बाद ध्यान दीजिए तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया कि एकल स्लिट द्वारा विवर्तन में द्वितीय निम्निष्ठ जो है साठ डिग्री के विवर्तन कोण पर प्राप्त होता है। यदि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य लैम्डा हो तब स्लिट की चौड़ाई क्या होगी। यहाँ पर ध्यान दीजिए विवर्तन कोण दिया गया है, यानी कि थीटा बराबर आपको दिया गया है साठ डिग्री। इसके अलावा स्लिट की चौड़ाई यानी कि ई का मान ज्ञात करना है। फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है ई साइन थीटा बराबर एन लेमडा, इतना होता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए एन क्या है, यहाँ पर ध्यान दीजिए बात हुई है द्वितीय निम्निष्ठ की। द्वितीय निम्निष्ठ का मतलब n का मान आपको दिया गया है दो। क्यों, ये आप बता सकते हैं यहाँ पर द्वितीय निम्निष्ठ हेतु, द्वितीय निम्निष्ठ हेतु, द्वितीय निम्निष्ठ के लिए आपको n का मान जो है वो दिया गया है यहाँ पर, इतना हो जाएगा। तृतीय बोलता तो n का मान तीन हो जाएगा, चतुर्थ बोला जाएगा तो n का मान चार हो जाएगा। जो भी संख्या बोली जाएगी वही यहाँ पर n का मान हो जाएगा। E का मान आपको ज्ञात करना है तो n लेमडा बट्टे में हो जाएगा साइन थीटा, n का मान दो, इसके अलावा लेमडा आपको पहले से ही तरंग दैर्ध्य दी गई है, बट्टे में हो जाएगा साइन थीटा का मतलब साठ डिग्री। यहाँ पर आ जाएगा E बराबर टू लेमडा बट्टे साइन साठ का मान होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये हो जाएगा E बराबर, ये संख्या पलट के ऊपर जाएगी तो ये हो जाएगा फोर लेमडा बट्टे में आ जाएगा रूट थ्री, तो ये यहाँ पर जो है स्लिट की चौड़ाई हो जाएगी। इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे ज्ञात करेंगे। अगला अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको दिया गया इसमें कि दो तरंगों की तीव्रताओं का अनुपात एक अनुपात सोलह है। यदि दोनों तरंगे व्यतिकरण करती हों तो परिणामी तरंग की अधिकतम तथा न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर आपको आई वन अनुपात आई टू यानी कि एक अनुपात सोलह दिया गया है। इससे आप ऐसा भी लिख सकते हैं आई वन बट्टे आई टू बराबर एक बट्टे सोलह। अब ध्यान दीजिए आई प्रपोर्शनल टू होता है ए स्क्वायर। इसके अनुसार अगर आप फार्मूला लिखेंगे तो आई वन बट्टे आई टू बराबर होता है ए वन स्क्वायर बट्टे ए टू स्क्वायर, इतना हो जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर ए वन स्क्वायर बट्टे ए टू स्क्वायर बराबर आई वन बट्टे आई टू, इसका मान है एक बट्टे सोलह, इतना। तो यहाँ पर ये मान आ गया। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए अगर आप इसमें ए वन बट्टे ए टू ज्ञात करते हैं, इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो दूसरी तरफ जो है यहाँ पर अंडर रूट लग जाएगा, यानी कि एक बट्टे सोलह। इधर से स्क्वायर हटाएंगे दूसरी तरफ अंडर रूट लग जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो है ए वन बट्टे ए टू बराबर एक बट्टे सोलह का वर्गमूल आ जाएगा यहाँ पर चार, ये इतना आएगा। अब आप इसमें मान लीजिए यहाँ पर ध्यान दीजिए ये ए वन बट्टे ए टू आया है, तो अब आप इसमें मान लीजिए यहाँ पर कि माना ए वन बराबर और ए टू बराबर, ध्यान दीजिए यहाँ पर बट्टे में दिया गया है ए वन बराबर आप वन दिया गया है, तो यहाँ पर आप मान लीजिए ए वन बराबर वन ए। इसी प्रकार से ध्यान दीजिए ए टू कितना दिया गया यहाँ पर, बट्टे में चार दिया गया, तो ए टू का मान मान लीजिए फोर ए, इतना आपको मान लेना है। अब आपको अधिकतम और न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात ज्ञात करना है, तो आई मैक्सिमम बट्टे आई मिनिमम बराबर होता है A one plus A two का होल स्क्वायर बट्टे A one minus A two का होल स्क्वायर। इसमें अब आपको मान रखना है, तो यहाँ पर हो जाएगा ध्यान दीजिए ए वन का मान one A plus A two का मान हो जाएगा फोर ए का स्क्वायर। उसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान दीजिए इसका मान रखेंगे one A minus A two का मान आप रखेंगे फोर ए का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये चार और एक मिलके हो जाएगा फाइव ए का स्क्वायर बट्टे यहाँ पर चार से घट जाएगा तो ये आएगा यहाँ पर आपका माइनस का थ्री ए का होल स्क्वायर। यानी कि यहाँ पर अब ध्यान दीजिए ये हो जाएगा पच्चीस पच्चीस ए स्क्वायर, इसका वर्ग करेंगे तो तीन त्रिका नौ ए स्क्वायर इतना आ गया। अब इसमें आपका ये कट जाएगा, यानी कि आई मैक्सिमम बटे आई मिनिमम बराबर यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस बटे नौ, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर होगा। या फिर इससे आप ऐसा लिख सकते हैं आई मैक्सिमम अनुपात आई मिनिमम बराबर हो जाएगा पच्चीस अनुपात नौ, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर होगा। तो ये जो है अधिकतम और न्यूनतम तीव्रताओं का अनुपात हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि एक आयनित हीलियम परमाणु की पहली कक्षा की त्रिज्या कितनी होगी। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एक आयनित हीलियम परमाणु की पहली कक्षा की त्रिज्या बात हुई है। तो अब ध्यान दीजिए सबसे पहले आप यहाँ पर लिखेंगे हाइड्रोजन परमाणु के लिए, हाइड्रोजन परमाणु के लिए, हाइड्रोजन परमाणु के लिए जो परमाणु क्रमांक होता है वो होता है वन, इससे आप मान लीजिए जेड वन से। इसके अलावा बात हुई है हीलियम की, तो हीलियम परमाणु के लिए इसके लिए जो परमाणु क्रमांक होगा उसे मान लीजिए जेड टू से, हीलियम का परमाणु क्रमांक होता है दो, इतना हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आप लोग याद रखिएगा कि आर प्रोपोर्शनल टू होता है वन बाई जेड, यानी कि त्रिज्या जो है वो परमाणु क्रमांक के व्युत्क्रमानुपाती होती है। इसका मतलब आर वन बटे आर टू बराबर हो जाएगा जेड टू बटे जेड वन, इतना होगा। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर आपको are to का मान मान लीजिए यहाँ से ज्ञात करना है तो are to इधर जाएगा और ये संख्या पलट के आपकी इधर आएगी, तो ये दिया गया है आर वन गुणे यहाँ पर ध्यान दीजिए जेड वन, ये इधर आ जाएगा गुणे में और बट्टे में आ जाएगा जेड टू, इतना आ जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, आपको याद रखना है कि आर वन बराबर होता है जीरो दशमलव पाँच तीन एंगस्ट्राम। ये भी मान हो सकता है आपको क्वेश्चन में ना दिया जाए, तो पहली कक्षा की त्रिज्या आप लोग याद रखिएगा हाइड्रोजन परमाणु के लिए जीरो दशमलव पाँच तीन एंगस्ट्राम होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए are to बराबर यहाँ पर आर वन का आप मान रख दीजिए जीरो पॉइंट फाइव थ्री, इसके अलावा गुणे जेड वन का मान वन हो जाएगा और जेड टू का मान दो हो जाएगा। दो से आप इसे भाग करिए तो जीरो दशमलव यहाँ पर हो जाएगा दो दूनी चार, यहाँ पर ध्यान दीजिए दो दूनी चार, एक बचेगा तेरह हो जाएगा, दो छंग बारह, इसके बाद फिर दो पंचे दस। तो यहाँ पर ये मान जो आएगा ये आपका एंगस्ट्राम में आएगा, यानी कि ये जो है यहाँ पर हीलियम परमाणु की पहली कक्षा की त्रिज्या हो जाएगी। ध्यान दीजिए हाइड्रोजन के लिए आपने जेड वन माना था, हीलियम के लिए आपने जेड टू माना था, उसी लिए हाइड्रोजन की जो पहली कक्षा की त्रिज्या होगी ये आर वन है और हीलियम की पहली कक्षा की त्रिज्या यहाँ पर are to मानी गई है। तो आप बता सकते हैं यहाँ पर कि अतः हीलियम की पहली कक्षा की त्रिज्या, पहली कक्षा की त्रिज्या बराबर यहाँ पर आ जाएगा zero point two six five angstrom, ये यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, सिद्ध कीजिए कि नाभिकीय द्रव्य का घनत्व जो है सभी नाभिकों के लिए समान होता है। यहाँ पर ये आपको सिद्ध करना है कि नाभिकीय द्रव्य का घनत्व जो होता है वो सभी नाभिकों के लिए समान होता है। तो सबसे पहले आप मान लीजिए कि माना नाभिक की त्रिज्या, नाभिक की त्रिज्या कैपिटल आर तथा द्रव्यमान संख्या कैपिटल ए है, इतना आप यहाँ पर मान लीजिए। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर ज्ञात करिए नाभिक का आयतन, नाभिक का आयतन बराबर ध्यान दीजिए, ये होता है चार बट्टे तीन पाई आर क्यूब, इतना हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, आपको ये पता होना चाहिए कि आर बराबर होता है आर ज़ीरो ए की पावर वन बाई थ्री, इतना होता है। तो आर की जगह पर आपको ये वाला मान रखना है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा आयतन बराबर चार बट्टे तीन पाई आर की जगह पे ये वाला मान रखेंगे आर ज़ीरो ए की पावर वन बाई थ्री का होल क्यूब, इतना आ गया। यानी कि यहाँ पर ये आ जाएगा चार बट्टे तीन, इसके अलावा पाई यहाँ पर हो जाएगा आर ज़ीरो क्यूब, इतना। ए की पावर एक बट्टे तीन दिया गया तो तीन से तीन कट जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा ए। तो ये आ गया यहाँ पर नाभिक का आयतन। अब हम लोग ज्ञात करेंगे घनत्व, तो इसके लिए फार्मूला होता है नाभिक का घनत्व बराबर नाभिक का द्रव्यमान, नाभिक का द्रव्यमान बटे नाभिक का आयतन, नाभिक का आयतन। तो घनत्व को लिखते हैं रो से। नाभिक का द्रव्यमान ध्यान दीजिए, द्रव्यमान संख्या आपको ए दी गई है तो ये हो जाएगा ए बटे नाभिक का आयतन ये हो जाएगा, यानी कि चार बटे तीन, यहाँ पर है पाई, इसके बाद आर नॉट क्यूब और यहाँ पर है ए, इतना हुआ। तो अब इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर ये ए से ए कट जाएगा और ये तीन पलट के ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर आएगा तीन बट्टे में ध्यान दीजिए आपको दिया गया है फोर पाई, इसके अलावा हो जाएगा आर नॉट क्यूब, इतना आ गया। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए घनत्व जो है ये द्रव्यमान संख्या पर निर्भर नहीं कर रहा है, क्योंकि द्रव्यमान संख्या कट गई है, तो घनत्व जो है द्रव्यमान संख्या पर निर्भर नहीं करता है, इसलिए ये जो है सभी नाभिकों के लिए समान होता है। ये आप लोग याद रखिएगा। यानी कि अगर आप नोट करना चाहें तो इसमें बता सकते हैं कि अतः नाभिक का घनत्व द्रव्यमान संख्या पर निर्भर नहीं करता है, द्रव्यमान संख्या यानी कि ए पर निर्भर नहीं करता है, निर्भर नहीं करता है, अतः यह सभी नाभिकों के लिए, सभी नाभिकों के लिए समान होता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इस प्रकार से जो आप यहाँ पर इसे सिद्ध कर सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी न्यूमेरिकल बताए गए हैं ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, पूरे के पूरे न्यूमेरिकल जो है आपको अच्छे से तैयार कर लेने हैं। धन्यवाद।